नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं लाया हूँ एक नया विषय आपके लिए प्रत्यय का। इससे पहले हम रस और उसके बाद उपसर्ग से संबंधित बहुविकल्पीय प्रश्न कर चुके हैं और उम्मीद है कि वो वीडियो आपको पसंद आई होगी। और जो अभी तक उन वीडियो को नहीं देख पाए हैं, जो भी छात्र, वे उसे जरूर उन दोनों वीडियो को ज़रूर देख लें, क्योंकि वे वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध होने जा रही है। और ये भी वीडियो आप ज़रूर देखें। अंत में एक सवाल आपके लिए होगा पिछली वीडियो की तरह, जिसका उत्तर आपको देना होगा, जो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं कि प्रत्यय, पहला प्रश्न है हमारे लिए कि प्रत्यय शब्द किन दो शब्दों के योग से बना है। तो जो प्रत्यय है वो किन दो शब्दों के योग से बना हुआ है? तो ऑप्शन है प्रतिधन अया, ऑप्शन दो है प्राधन अया, ऑप्शन तीन है प्रतिधन अया और ऑप्शन चार है प्रत्यधन अय। तो सोचिए आप भी और अपने उत्तर एक कॉपी में नोट करो, जरूर कर लें और यह जानने का प्रयास करें कि आपके कितने प्रश्न सही हैं, सही थे इस वीडियो में और कितने गलत थे, ताकि आप अपना स्वयं का आकलन कर सकें। तो एक कॉपी और एक पेन जरूर रखें सामने। तो पहले प्रश्न का उत्तर आप लिख लीजिए, मैं इसका उत्तर आपको बता देता हूँ। पहले प्रश्न का सही उत्तर है प्रतिधन अय। अगला प्रश्न है, वे अविकारी शब्दांश जो किसी भी सार्थक शब्द के पश्चात जुड़कर उसके अर्थ में या भाव में परिवर्तन कर देते हैं, क्या कहलाते हैं? तो चलिए ऑप्शन देखते हैं। पहला ऑप्शन है, पहला विकल्प है उपसर्ग, दूसरा है देशज, तीसरा है विदेशज, चौथा है प्रत्यय। तो अपना जवाब आप अपनी कॉपी पर लिख लें और अब मैं बताने जा रहा हूं कि इसका सही उत्तर होगा प्रत्यय। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन है, प्रत्यय लगाए जाते हैं। प्रत्यय जो है वो कब लगाए जाते हैं? शब्द के आदि में, शब्द के मध्य में, शब्द के अंत में या इनमें से कोई नहीं। तो आप अपना जवाब लिखिए और उम्मीद है कि आपने लिख लिया होगा। अब मैं इसका सही उत्तर देता हूँ कि जो प्रत्यय है वो शब्द के अंत में लगाए जाते हैं, ठीक है। और उपसर्ग पूछता तो उपसर्ग आरंभ में लगाए जाते हैं।
चलिए अगला प्रश्न पढ़ते हैं। प्रश्न नंबर चार है, सनसनाहट में कौन सा प्रत्यय है? तो सनसनाहट में प्रत्यय कौन सा है? इसमें प्रत्यय होगा, ऑप्शन है सन, ऑप्शन दो है सन सन, ऑप्शन तीन है हट, ऑप्शन चार है आहट। तो आप अपना उत्तर अपनी कॉपी पे लिख लीजिएगा और मैं इसका सही उत्तर देता हूँ। इसके, इसमें जो प्रत्यय है वो प्रत्यय है आहट। प्रश्न नंबर पाँच है आपके लिए कि दासत्व में प्रत्यय है। अभी दासत्व शब्द है, इसमें कौन सा प्रत्यय होगा? ऑप्शन आपके लिए है ऑप्शन एक त्वा, ऑप्शन दो सत्वा, ऑप्शन तीन वा, ऑप्शन चार तव। तो इसका सही जवाब होगा त्वा। प्रश्न नंबर छह है, प्रश्न नंबर छठा पढ़ने जा रहे हैं कि धुंधला शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है। जो धुंधला शब्द है इसमें कौन सा, कौन से प्रत्यय का प्रयोग किया गया है? तो ऑप्शन एक है धू धू, ऑप्शन दो है धुंध, ऑप्शन तीन है ला, ऑप्शन चार है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर आप अपने हिसाब से अपनी कॉपी में लिख लीजिए। मैं इसका सही उत्तर बताने जा रहा हूँ कि इसका सही उत्तर है ला। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर सात कि ईला प्रत्यय से बना शब्द नहीं है। ठीक है, ईला प्रत्यय से बना शब्द नहीं है। अब ये प्रश्न थोड़ा दूसरी तरह का है, नहीं है, इसको जरूर आप मार्क कर लें ताकि आसानी हो आपको ढूंढने में सही उत्तर। और अब ऑप्शन पढ़ते हैं। पहला ऑप्शन है रंगीला, दूसरा है जहरीला, ऑप्शन तीन है नशीला, ऑप्शन चार है रामलीला। तो इनमें से कौन सा शब्द ईला प्रत्यय लगाकर नहीं बनाया गया है? इसका सही उत्तर आप अपनी कॉपी पे नोट कर लीजिए और मैं अपना यहाँ पर सही उत्तर देता हूँ आपको कि प्रश्न नंबर सात का सही उत्तर है ऑप्शन तीन रामलीला। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम। प्रश्न नंबर आठ है। यहाँ पर प्रश्न नंबर आठ है, ता प्रत्यय से, ता प्रत्यय से जो शब्द नहीं बना है उसकी पहचान करो। जो ता प्रत्यय से अभी शब्द नहीं बना है उसकी पहचान करो। तो इसमें है मधुरता, ऑप्शन दो है मनुजता, ऑप्शन नंबर तीन है जाता, ऑप्शन नंबर चार है वो है सामाजिकता। तो इसमें सही उत्तर है जाता। जो जाता है वो ता प्रत्यय से नहीं बना हुआ है। ऑप्शन प्रश्न नंबर नौ पढ़ते हैं, वाला प्रत्यय से बने शब्द पहचाने, पहचानिए। जिसमें वाला प्रत्यय लगा हो उन शब्दों को उन स, उस शब्द को हमने पहचानना है। तो जिसमें वाला प्रत्यय है, जैसे ऑप्शन है टोपी वाला, ऑप्शन दो है सब्जी वाला, ऑप्शन तीन है पगड़ी वाला, ऑप्शन चार है ये सभी। तो इसका सही उत्तर हमें लगाना है क्योंकि इन सभी में वाला प्रत्यय लगा हुआ है, इसलिए उत्तर होगा ऑप्शन चार ये सभी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर दस, पंडिताइन शब्द में प्रत्यय होगा। जो पंडिताइन शब्द है इसमें कौन सा कौन सा प्रत्यय है? तो पंडिताइन शब्द में प्रत्यय जो लगा हुआ है वो ऑप्शन देखिए, पंडित, दूसरा ऑप्शन है स्त्री, तीसरा है ताइन, ऑप्शन चार है आइन। तो इसका सही उत्तर होगा आइन। अगला देखिए प्रश्न नंबर ग्यारह, घुमक्कड़ में शब्द और प्रत्यय होगा। अब जो घुमक्कड़ शब्द है इसमें शब्द और प्रत्यय अलग-अलग करके हमें बताने हैं। तो ऑप्शन एक है घूमधन मक्कड़, ऑप्शन दो है घूमधन अक्कड़, ऑप्शन तीन है घूमधन अक्कड़, ऑप्शन चार है घूमक धन कड़। तो इसका सही उत्तर आप अपने नोट कर लीजिए और मैं आपको इसका सही उत्तर बताने जा रहा हूँ। इसका सही उत्तर है घूमधन अक्कड़। अगला प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न कि भगोड़ा में मूल शब्द और प्रत्यय होगा। तो ये प्रश्न जैसे कि प्रत्येक वीडियो में मैं आपके लिए अंत में एक प्रश्न छोड़ के जाता हूँ और उसका उत्तर आपको इस वीडियो में नहीं, अभी और हैं। अभी तो एक दो प्रश्न और रह गए हैं। आखिरी वाला प्रश्न आपके लिए छोड़ूँगा कि जो भगोड़ा में मूल शब्द तथा प्रत्यय होगा तो ऑप्शन एक है भग धन ओड़ा, भाग धन ओड़ा, ऑप्शन तीन है भग धन गोड़ा और ऑप्शन चार है भागोधन ड़ा। तो इसका सही उत्तर आपको देना है। आप अपनी कॉपी में नोट कीजिए, मैं इसका सही उत्तर आपको बताता हूँ। तो इसका सही उत्तर है भागधन ओड़ा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तेरह, एक प्रत्यय से बना शब्द है। तो एक प्रत्यय से कौन सा शब्द बना हुआ है? पहला है भौतिक, दूसरा है सामाजिक, तीसरा है राजनीतिक और चौ, चौथा है ये सभी। तो इसका उत्तर आप नोट कर लीजिए और मैं इसका जवाब आपको देता हूँ। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर चार, ये सभी। और अगला प्रश्न आपके लिए चौदहवां प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न, और यह प्रश्न आपको स्वयं हल करना है और इसका जवाब कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना है। तो इसे देना बिल्कुल ना भूलें और एक बार देखें कि आपका जवाब सही है या नहीं है और जवाब देना बिल्कुल ना भूलें। और इस प्रश्न को पढ़ लेता हूं मैं, राजपूतानी में मूल शब्द होगा। अब इसमें हमें मूल शब्द अलग करना है। ऑप्शन एक है राज, ऑप्शन दो है राजपूत, ऑप्शन तीन है आनी, ऑप्शन चार है पुतानी। तो इसमें से सही जवाब आप ज़रूर दें और कमेंट बॉक्स में दें। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में और इस तरह के प्रश्नों को हल करने के लिए इस YouTube channel को सब्सक्राइब ज़रूर करें और जुड़े रहें मेरे साथ इस चैनल के माध्यम से। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।